Morning students, Home Science MCQ channel में आप सभी का स्वागत है Video series 7 के माध्यम से आईए शुरू करते हैं कम्प्यूटर के question answer First question देखेगा संस्थाओ के बीतर आंतरिक संचार माध्यम से किया जाता है Option A, LAN, Option B, WAN, Option C, EBB, Option D, M, M, S आपका सही answer है Option A, LAN, L, A, N Second question है Binary भाषा में डैश, अंक, S होते हैं Option A, 8, Option B, 2 Option C, 1000, या Option D, 1 आपका सही answer है Option B, 2 Question number 3, Byte Data का एक डैश हो सकता है Option A, Bit Option B, Binary Digit Option C, Character या Option D, Kilobyte आपका सही answer है Option C, Character Question number 4, देखेगा CPU में नियंत्रन इकाई के फंक्शन क्या है Option A, प्रोग्राम निर्देशों को संग्रहित करने के लिए Option B, तार्किक संचालन करने के लिए Option C, प्रात्मिक भंडारण के लिए डेटा इस्थानांत्रित करने के लिए या Option D, प्रोग्राम निर्देशों को डिकोड करने के लिए आपका सही answer होगा Option A, To Store Program Instructions Question 5, आठ, जीरो और एक के एक स्ट्रिंग को एक करने के लिए क्या कहा जाता है Option A, Megabyte Option B, Byte Option C, Kilobyte Option D, Gigabyte आपका सही answer होगा Option B, Byte Question 6, देखेगा निम्न में से कौन कम्प्यूटर के चार प्रमुख डेटा प्रोसेसिंग कार्यों में से एक नहीं है Option A, डेटा एकत्र करना Option B, जानकारी में डेटा प्रसंस करन Option C, डेटा या सूचना का विशलेशन Option D, डेटा या सूचना को संग्रहित करना आपका सही आंसर है Option C, एनलाइजिंग डेटा और इन्फोर्मेशन Question No.7 देखेगा डेश, एक प्रक्रिया बड़े खुद्रा विक्रेताओं द्वारा प्रवत्यों का अध्यन करने के रूप में जाना जाता है Option A, डेटा माइनिंग Option B, डेटा सेलेक्शन Option C, पी ओ एस या Option D, डेटा कनवर्जन आपका सही आंसर होगा Option A, डेटा माइनिंग एथ कोशन है, वाट इस एंटिवाइरस Option A, इट इस ए कम्प्यूटर Option B, इट इस ए प्रोग्राम कोड Option C, इट इस ए कम्पनी नेम या Option 4, इट इस एन अप्लिकेशन आपका सही आंसर होगा Option B, यह एक प्रोग्राम कोड है Q9, A, S, C, I, I, कोड हैस डैश बिट्स Option 1, 8, Option 2, 16, Option 3, 10, Option 4, 24 आपका सही आंसर होगा Option 1, 8 यानि A, S, C, I, I, कोड हैस एट बिट्स Q10 देखेगा एक डैश लगबग एक अरब बाइट्स है Option A, किलो बाइट Option B, बिट Option C, गीगाबाइट Option D, मेगाबाइट आपका सही आंसर है Option C, गीगाबाइट ध्यान रखेगा स्टुडेंट्स A, S, C, I, I यानि American International Code for Information Interchange कुंजी पटल वर्णो और निर्देशो को Binary संख्या कोड में परिवर्तिक करने के लिए एक Encoding System जिसे Computer समस्ता है Students, Research Methodology and Computer Related Questions are very very helpful Read all questions Also watch previous Computer Subject Videos हम उमीद करते हैं कि आप इस वीडियो को भी पिछले वीडियो की तरह लाइक करेंगे और अपने कमेंट्स और विचार हम तक जरूर पहुचाएंगे Thank you viewers, have a nice day